और अगर Pepsi को पीना है तो सोच कर पी हो कि इसमें वही एसिड है जिससे Toilet Cleaner बनता है और उतना ही एसिड है जितना Toilet Cleaner में होता है मैंने एक बार Pepsi का pH कैलकुलेट किया था 2.4 है और Phenyl का pH भी 2.4 है Harpik का pH भी 2.4 है तो एक दिन मैंने सोचा Harpik से Toilet साफ होता है तो Pepsi से भी होना चाहिए मैंने किया और एक दम जखा जख सफेद से उस दिन से मैंने बोलना शुरू किया ठंडा मतलब Toilet Cleaner और हम पीते हैं अकेले नहीं घर में आने वाले महमान को भी पिलाते हाँ एक तरफ कहते हैं अतिती देवता होता है देवताओं को इस अंडा साफ करने का पानी पिलाते है ये पीने की चीज़ नहीं है और अब तो आपको मालूम है न पेपसी कोक में जहर भी है DDT, Benzine Exacloride, Cloropirephos ये सब Pesticides और जो वेग्यानिक इस पर रिसर्च करते हैं वो कहते हैं कि 7 साल पेपसी पियो तो अंतड़ियों में कैंसर हो जाएगा पाँच साल पियो तो नपुन सकता आ जाएगी वेग्यानिक तो बोलते हैं कि एक इंजेक्शन पेपसी ब्लड में लगाओ तो हिर्देगात की संभावना पैदा हो जाए कई वैग्यानिकों ने ये सिद्ध किया है कि गर्ववती मा अगर कोका कोला पी ले तो गर्व में बच्चा विकलांग पैदा हो आँख में पेपसी कोग डाल दिया तो आँखों की रोशनी चली जाए दाट डाल दिया तो दाट गाया अभी ये कोई पीने की चीज़ है मत पी हो अपने पास बहुत कुछ है पीने के लिए संत्रे का रहस मुसम्मी का रहस नीबू की शिकंजी नारियल का पानी दही की लसी गाय का दूद कुछ नहीं मिले तो गड़े का पानी तो ये अमेरिका और यूरोप से